दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए फायदे मत बिजनस है हमेशा किताबे बिखती है आपके घर में जितने भी बच्चे होंगे जो भी पढ़ने वाले लोग होंगे आपका भाई हो आपकी बहन हो आपके घर में आपके बच्चे हों वो सभी किताबे जो हैं रिजिस्टर और किताबे हमेशा खरीते होंगे 40-50 र बताऊंगा उन मशीनों के rate क्या है कितने की मशीन है और उसके बाद में मैं आपको phone number दूँगा सारा खर्चा बता के मैं आपको phone number दूँगा उनका जो ये machines और ये raw material जितना भी आता है रिजिस्टर कोपियां बनाने के लिए ये सब आपको provide कराएंगे उन सभी के phone number भी मैं को दूँगा देखिए नोट बुक्स ये किताबे बनाने के लिए सबसे पहले आपको raw material खरीदना पड़ता है raw material की जो कीमत है वो मैं आपको बता देता हूँ ये आपको जिससे आप machine लेंगे वही आपको सारा raw material provide करा देगा अब इसके बाद में शुरू करते हैं किस तरीक इसने गत्ते के अंदर white paper को बिल्कुल एकसार तरीके से डाल दिया इसी तरह सबसे पहले ये white paper जो है गत्ते में डाला जाता है ये गत्ता भी मैंने आपको बता दिया raw material में पहले से ही आएगा सब कुछ बहुत ही आसान काम है ये डालने के बाद में जिस तरह से आप देख में पिन लग चुकी है कुछ कहा है मुपकर करम पचले जो कर दो कर दो सकते हैं हुआ है रहा है कर दित दो के रहा है लोग आपर डिए है hours हुआ है इतना काम को मशीन है इससे क्या होता है इससे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता है बिलकुल जो नीचे की से तरफ आप देख पाएंगे यहां पे बिलकुल इकसार कर दिया जाता है प्लेन तो इस मशीन का इस्तेमाल होता है जिसमें नीचे रोलर होते हैं इससे इकसार किया जाता है इस तरीके से इसमें किताबी यह जो डाल के सारी अब इसके बाद में जो चीज शुर तो यहां पर देखे बिलकुल एकसार हो चुकी है लाओ देखे बिलकुल एकसार हो चुकी है कर दो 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 कि रो दो , और के लिए मैं कुछकी। कि पर ऑ starters अब आती है बात यहां पे आप देख सकते हैं यह दूसरी वही मशीन है उसकी जो पिछली साइड है यह बड़ी मशीन है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली साइड है उस पे अब इसे ले जाया जाएगा सारी किताबों को और यहां पे इन किताबों की कटिंग होगी जो raw material था वो तो जुका तो आगया हमने सिर्फ इसमें पिंग लगाया है कागरे डाला है और अपना इसकी कटिंग कर देंगे हम और हमारा register बनके तैयार हो जाएगा तो देखते रहे हैं इस वीडियो को तो यहां पे आप देख सकते हैं किस तरीके से इकसार करके पहले इन्हें अंदर रखा गया यहां पे इनकी cutting शुरू होगी तो यह आप देख सकते हैं इन्होंने इस तरीके से इसे बिलकुल एकसार तरीके से रख लिया है अब यह इन्हें इस मशीन के अंदर डालेंगे और उपर एक blade होगा बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है वो जो एक बार में इसे काट देगा सारी की सारी किताबों को तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से इन्हें निकाल के रख लेएं अभी आप देखिए अब इस तरीके से इन्हें रखा गया बिलकुल एकसार करके यह इन्होंने यह देखिए यह blade चल गया यह आप देख सकते हैं पूरा बारी ब्लेड होता है थाकि एकसार एक बार में काटते हैं और हमारी किताब भी जो है कटके तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं यह काम हमारा हो गया complete हमारा register जो है बिल्कुल बन के तयार हो चुका है अब यहमें कुछ नहीं चाहिए direct हमें इसे बेचना है और कुछ नहीं करना रिजिस्टर बिल्कुल बनके तयार हो चुका है तो अब इसे थोड़ा सा ये इकसार करेगा जो फाल्तु की जगा जहां भी होगी उसे ये सही से ब्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं ये फिट से वही करगा है ये देखें फाल्तु का सब कट हो गया बिल्कुल और हमारा रेजिस्टर बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है अब भी अब इतने शुरू करना चाहते हैं तो कंपनी का कॉंटाक्ट नमर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप उनसे कॉंटाक्ट करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं अगर अब हमारे चानल को पहनी बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तों इस वीडियो में इतना है मुईत करता हूँ कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहींने बिजनेस आइडियो पहुचे सबसे पहले आपके पाँ